हेलो दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Topic Study चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं साइंस के टॉप 25 एमसीक्यूज जो कि पिछले 15-20 सालों से लगातार बार-बार पूछे जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा और इन टॉप 25 क्वेश्चंस में से आप कितना स्कोर कर पाते हैं, अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे रात के 9 बजे डेली वीडियो आपको मिलती है। और बेल आइकन को भी ऑन कर लेना ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। दोस्तों अभी तक जितनी भी मैंने वीडियोस अपलोड की है उनकी प्लेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आपको सारी वीडियोस देख सकते हैं। Unacademy पर दोस्तों आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं SSC, बैंक, Railway,UPSC और भी बहुत सारे एग्जाम्स की। अगर आप Unacademy पर कोई भी Subscription join करते हैं तो आप STUDY10 कोड ला के join कर सकते हैं, जिससे कि आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। Unacademy प्लस के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं दोस्तों, ये सारे ही एक साथ आपको मिल जाते हैं जब आप Unacademy प्लस join कर लेते हैं। अभी तक आपने मेरी प्रोफाइल को फॉलो नहीं किया Unacademy पर तो Saurabh Malik नाम सर्च करके फॉलो कर लीजिए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है मेरी प्रोफाइल का, वहाँ से जाके भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों रात के 11 बजे वीडियो होती है मेरी प्रोफाइल पर, यानी कि Unacademy पर, उस वीडियो को ज़रूर देख लेना भाई और फॉलो अभी कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो गाइज़ यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, मनुष्य के दांत कितने प्रकार के होते हैं? अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। देखिए दोस्तों मनुष्य के दांत होते हैं चार प्रकार के। कौन-कौन से होते हैं? इंसीजर, कैनाइंस, प्रीमोलर और मोलर। अब यहाँ पर बात आती है कि कौन से दांत कितने होते हैं। तो इंसीजर जो होते हैं दोस्तों ये चार होते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये चार होते हैं। और जो आपके कैनाइंस होते हैं ये होते हैं कितने? ये होते हैं दो। और आपके प्रीमोलर और, अ, मोलर, प्रीमोलर होते हैं प्री, ये भी चार होते हैं, और मोलर्स होते हैं छः। तो कितने हो गए? चार और दो छः, छः छः बारह, बारह और चार सोलह, यानी कि सोलह दांत होते हैं नीचे और सोलह ऊपर, यानी कि टोटल थर्टी टू दांत होते हैं। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। बाकी आप सभी को समझ में आ गया होगा कि चार, अ, प्रकार के दांत होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि चंद्रमा पर बड़ा विस्फोट हो उसकी ध्वनि पृथ्वी पर कितनी देर में सुनाई देगी? अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया है। तो दोस्तों उसकी ध्वनि कभी भी सुनाई नहीं देगी, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, चलती लिफ्ट में मनुष्य के वजन पर क्या फर्क पड़ता है?
देखिए चलती लिफ्ट की बात की गई है, ये नहीं बताया कि ऊपर जाते टाइम या नीचे आते टाइम, तो यहाँ पर कन्फ्यूजन हो सकता है, ठीक है। तो बहुत सारे स्टूडेंट कम बोल देंगे, कोई ज़्यादा बोल देंगे, बट उपरोक्त दोनों रहेगा, क्योंकि चलती लिफ्ट की बात की गई है, चलती लिफ्ट वो ऊपर को जा रही है या फिर नीचे को आ रही है, ये नहीं बताया गया। तो क्या फ़र्क पड़ेगा, बढ़ेगा भी और कम भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही आपको कंफ्यूज करते हैं। जब आप लिफ्ट में ऊपर को जाएंगे तो आपको बढ़ अपना वेट ज़्यादा लगेगा, बट जब लिफ्ट नीचे को आए आती है तो आपको वेट कम लगता है। दोस्तों नेक्स्ट है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका सही आंसर रहेगा ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण, और यहाँ पर इसका सही आंसर रहेगा अन्योन्य प्रेरण, यानी कि दोनों ही रहेंगे, तो उपरोक्त दोनों इसका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज का परिवहन करता है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर बताइए जल्दी से। जाइलम इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. Next question दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं बता दूं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप Unacademy पर कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं, कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले Unacademy Learning App अपने मोबाइल में डाउनलोड करना होगा। उसके बाद अपना गोल सेलेक्ट करना होगा किस एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हैं, और यहाँ पर वो डाल देना होगा कोड, ठीक है, यानी कि Railway या SSC बैंक जो भी तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पे Get Subscription पर क्लिक करना है, जितने भी मंथ का कोर्स join करना है उतने पर क्लिक करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट हमारा आता है एंटर Referral Code, जहाँ पे लिखा होगा एंटर Referral Code, तो Referral Code आपको यूज करना है Saurabh eleven, S A U R A B H one one. जैसे ही आप इस कोड को अप्लाई करते हैं तो आपका जो फीस होगी वो कम हो जाएगी, यानी कि उसमें आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और आप उस फीस का पेमेंट करके सारी क्लासेस एंजॉय कर सकते हैं, सभी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हैं। इस डिस्काउंट कोड का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, स्वतंत्र रूप से लटके हुई लकड़ी, यहाँ पे लकड़ी रहेगा, ठीक है, तो इसको यहाँ पे हटा देते हैं। लटके हुई लकड़ी के एक ढांचे में कील ठोकना कठिन होता है, कौन सा नियम इस कथन का समर्थन करता है? तो गाइज यहाँ पर देखिए, स्वतंत्र रूप से एक लकड़ी ऐसे अगर लटकी हुई है और उस उसमें कील हमें ठोकना होगा, ठीक है, तो वो कठिन होगा, उसमें कील इजीली नहीं ठुकेगी, क्योंकि देखिए अगर लकड़ी ऐसे पड़ी हुई है और उसके नीचे कुछ भी ठोस रखा हुआ है, आप उसमें कील ठोकेंगे तो ठुक जाएगी, बट अगर आप इस कील ऐसे लकड़ी को ऐसे लटका देंगे और आप इधर से कील उस पर ठोकेंगे, ठीक है, तो वो दूसरी साइड में खिसक जाएगी, तो मतलब उसमें ठुकेगी नहीं। तो ये न्यूटन का तृतीय नियम इस कथन का समर्थन करता है, तो ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है? इसका सही आंसर रहेगा कोशिका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, तो व्हीट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? तो इससे मापा जाता है दोस्तों प्रतिरोध, यानी कि रेजिस्टेंस। ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। पानी के अंदर ध्वनि सुनने के यंत्र को क्या कहा जाता है? तो देखिए पानी के अंदर ध्वनि सुनने के यंत्र को कहा जाता है हाइड्रोफोन। ठीक है, ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। सोडियम और पोटेशियम को किसमें डुबो कर रखा जाता है? तो सोडियम और पोटेशियम को किसमें डुबो कर रखा जाता है? केरोसिन में, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। नेक्स्ट है, जीवाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो एंटोनी वान लुवेनहॉक इसका सही आंसर रहेगा। Option C is the right answer. Haemoglobin किसका मुख्य घटक है? तो हीमोग्लोबिन दोस्तों मुख्य घटक है आरबीसी का। एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? उत्तक, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। द्रव्यमान प्रति यूनिट आयतन क्या कहलाता है? तो घनत्व इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है गाइस, किस वैज्ञानिक ने क्रम विकास का सिद्धांत दिया था? तो चार्ल्स डार्विन इसका सही आंसर रहेगा। यदि पृथ्वी पर किसी इंसान का वजन 38 किलोग्राम है तो बुध ग्रह पर उस इंसान का वजन कितना होगा? तो दोस्तों जितना भी ये होगा उसका आप 38% कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है 38 किलोग्राम का, तो 38 किलोग्राम का 38% निकालेंगे तो 14 पॉइंट समथिंग आएगा, यानी 14.3 किलोग्राम इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है, सही है। लोहे पर जंग लगना किस तरह की अभिक्रिया है?
बिल्कुल दोस्तों, रेडॉक्स अभिक्रिया या फिर ऑक्सीकरण और अपचयन, ये आपको दोनों ही राइट आंसर सही है, यानी कि उपरोक्त दोनों, option C is the right answer. ठीक है, आपसे ये भी पूछा जाता है कि लोहे पर जंग लगने से उसका भार बढ़ता है, घटता है या रिमेन रहता है, तो भार बढ़ जाता है, ये भी आपको याद रखना है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशीय तंतु में प्रकाश किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका सही आंसर रहेगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर में एनीमिया बीमारी किस धातु की कमी के कारण होती है? मानव शरीर में एनीमिया बीमारी किस धातु की कमी के कारण होती है? तो लोहो इसका सही आंसर रहेगा। सबसे पहले डीएनए को किसने अलग किया था? इसका सही आंसर रहेगा फ्रेडरिक मिएस्चेर, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। ब्लैक बोर्ड काला रंग का क्यों दिखता है? तो सारे रंग अवशोषित कर लेता है, यही कारण है, इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो दाब का एसआई मात्रक दोस्तों पास्कल है। कार्य का एसआई मात्रक और सीजीएस मात्रक में क्या संबंध होता है? तो एक जूल बराबर टेन टू की पावर सेवन अर्ग इसका सही आंसर रहेगा। जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है? तो जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका इसका सही आंसर रहेगा। पानी से भरी टंकी ऊपर से देखने पर कम गहराई दिखाई देती है, इसका कारण क्या है? तो अपवर्तन इसका सही उत्तर रहेगा प्यारे दोस्तों। ठीक है, तो ये थे साइंस।
तो thank you so much guys, आपने इस सेशन को पूरा एंड तक देखा। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर लीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.